जय Hind students, welcome back again. This is Divyanshu Pandey और आज के इस क्लास में हम इंडिया की टॉप 11 Missiles के बारे में डिस्कस करेंगे। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि किसी भी देश को अक्षुण्ण और उसको सुरक्षित रखने के लिए Missiles का होना सबसे ज़्यादा कंपलसरी है। तो इसीलिए हमारे इंडियन Armed Forces में डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के missile systems हैं, जिनके बारे में आज के सेशन में हम पूरी डिस्कशन करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस क्लास की। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि इंडियन Government ने और हमारे जो इंडियन Armed Forces ने एक साथ मिलकर जो है डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के Missiles की एक कल्पना की और उनको डेवलप भी कर लिया है। और ये हमारे जितने भी missile system हैं उनको integrated guided missile development programme के साथ अन्य जितने भी हमारे प्रोजेक्ट्स हैं उनके साथ कैरी ऑन किया गया है। और इस प्रकार से भारत आपका विश्व का चौथा देश बना है जिसके पास एंटी ballistic missile system की टेक्नोलॉजी है और भारत स्पेस में लो अर्थ ऑर्बिट या फिर हाई अर्थ ऑर्बिट में किसी भी चल रहे मूविंग सैटेलाइट को भी निशाना बना सकता है और ये capability सिर्फ आपके कुछ चुनिंदा देशों के पास ही है। तो चलिए अब हम देखेंगे कि हमारे आर्मरी में कौन-कौन से टाइप्स की घातक Missiles हैं। तो सबसे पहले आती है आपकी अग्नि मिसाइल और अग्नि मिसाइल का जो फिफ्थ वर्जन है जो कि आपका एक Inter-Continental Ballistic Missile है, उसको डॉक्टर APJ Abdul Kalam ने आपके integrated guided missile development programme के तहत तैयार किया। 1980s में इसको बनाने की आपकी कल्पना रखी गई और अब इसको हमने डेवलप भी कर लिया है। अगर हम इसकी मास की बात करें तो इसका मास 50,000 से लेकर 56,000 किलोग्राम तक है। लेंथ इसका 17.5 मीटर, डायमीटर 2 मीटर्स का। वॉरहेड ये आपका स्ट्रेटेजिक न्यूक्लियर वेपन आसानी से कैरी कर सकता है। वॉरहेड इसमें टोटल 1500 किलोग्राम का और इसकी जो मैक्सिमम स्पीड है इस मिसाइल की वो है 24 मैक। मैक हम सभी जानते हैं कि स्पीड ऑफ साउंड को आपका डिनोट करता है। ऐसा कोई ऑब्जेक्ट जिसकी स्पीड मोर देन 1 मैक रहती तो हम कहते हैं वो आपकी स्पीड ऑफ साउंड 332 मीटर पर सेकेंड की स्पीड से आपका तेज चलता है। तो अग्नि 5 मिसाइल की रेंज आपकी काफी अधिक है, 5500 किलोमीटर से भी अधिक आपका ये ज्यादा दूरी तक जा सकता है और ये इंडियन Armed Forces का एक सबसे बेहतरीन हथियार है जिसका यूज स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड के द्वारा किया जा रहा है। दूसरी हमारी है ब्रह्मोस मिसाइल। तो ब्रह्मोस को इंडिया और रशिया के ज्वाइंट वेंचर के साथ बनाया गया है।
और रशिया की मोस्कोवा नदी और भारत की ब्रह्मपुत्र नदी के नाम को कोलाबरेट करके ब्रह्मोस रखा गया है। और भारत की company BrahMos aerospace private limited that is BAPL के द्वारा इसका डेवलपमेंट किया जाता है। इसके तीनों ही वर्जन्स आपके अवेलेबल हैं, यानी कि लैंड, एयर और आपका anti-ship वर्जन। इस, इसका टाइप cruise मिसाइल है और ये वर्ल्ड की सबसे फास्टेस्ट cruise मिसाइल है। प्लेस ऑफ ओरिजिन इंडिया और रशिया। इसका मास 3000 किलोग्राम का है, लेंथ 8.4 मीटर, वॉरहेड 200 किलोग्राम और ये आपका न्यूक्लियर वेपन भी कैरी कर सकता है। इंजन इसमें सॉलिड रॉकेट बूस्टर लगा है और इसमें आपका जो सेकंड स्टेज में लिक्विड रैमजेट का इस्तेमाल किया जाता है। इसकी जो आपकी स्पीड है 2.8 मैक की है और भारत ने हाल ही में 374 मिलियन यूएस डॉलर की डील से इसको जो है इस मिसाइल के anti-ship वर्जन को अभी फिलीपींस को भी भारत दे रहा है। तो ये दुनिया की सबसे तेज चलने वाली cruise मिसाइल है जिसका यूज भारतीय सेनाएं करती हैं। साथ ही साथ एएल प्लेटफॉर्म से अगर इसकी ऑपरेशन रेंज देखें तो 400 kilometre, sea platform greater than 500, surface platform 700 kilometre और मैक्सिमम स्पीड आपकी 2.823 मैक है और इसके अभी हाइपरसोनिक वर्जन पर काम चल रहा है। अगली मिसाइल है हमारी पृथ्वी थर्ड मिसाइल, जो कि एक आपकी two stage surface to surface missile है। इसका डेवलपमेंट डीआरडीओ ने आपका किया है और ये भी हमारे इंडियन आर्म फोर्सेस में इंडियन नेवी के द्वारा यूज की जाती है। इसका type short range ballistic missile है, place of origin India, Indian navy इसको यूज करती है। इसका मास 4500 किलोग्राम और लेंथ इसकी 8.53 मीटर की है। साथ ही साथ अगर हम इसकी ऑपरेशन रेंज की बात करें तो 350 किलोमीटर 1000 किलोग्राम के वॉरहेड के साथ ये जा सकती है, 600 किलोमीटर 500 किलोग्राम के वॉरहेड के साथ जा सकती है। वहीं आपका 750 किलोमीटर ये 250 किलोग्राम के वॉरहेड के साथ हम इसको भेज सकते हैं। नेक्स्ट है आपकी अग्नि 4 मिसाइल। अग्नि 5 अभी हमने देखा, फिर अग्नि 4 आती है। अग्नि 4 भी आपकी डीआरडीओ के द्वारा डेवलप की गई है और ये आपकी एक इंटरमीडिएट रेंज ballistic मिसाइल यानी कि आईआरबीएम मिसाइल है। स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड इसको यूज करता है। इसका मास 17,000 किलोग्राम का है, इसकी लेंथ 20 मीटर की है और वॉरहेड इसमें conventional thermobaric strategic nuclear weapon का यूज किया जाता है। ऑपरेशन रेंज इसमें 3500 से लेकर 4000 किलोमीटर तक की ये कर सकता है। अगला हमारा मिसाइल है निर्भय मिसाइल। तो भारत का पहला इंडिजिनियसली मैन्युफैक्चर्ड cruise मिसाइल आपकी निर्भय मिसाइल है, जो कि न्यूक्लियर और कन्वेंशनल दोनों टाइप्स के वॉरहेड को डिलीवर कर सकता है और इसको हमने LAC line of actual control China के विरुद्ध डिप्लॉय किया हुआ है। टाइप इसका long range all weather subsonic cruise missile है। सबसोनिक आप सभी जानते रहिए कि ऐसा ऑब्जेक्ट जिसकी स्पीड लेस देन 1 मैक यानी कि less than speed of sound हो उसको सबसोनिक कहते हैं। डिजाइनर एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट डीआरडीओ की एक लैब है। मैन्युफैक्चरर बीडीएल यानी कि भारत डायनेमिक्स लिमिटेड है। मास इसका 1500 किलोग्राम, लेंथ 6 मीटर, वॉरहेड 200 से लेकर 300 किलोग्राम तक। ऑपरेशन रेंज आपका 1500 किलोमीटर जा सकती है और इसकी आपकी जो स्पीड है 0.7 टू 0.9 मैक के। नेक्स्ट हमारी है अग्नि सेकंड मिसाइल। तो Agni missile, Agni first second missile को आपका 17 मई 2010 को आपका ऑपरेशन करवा दिया गया था। Two stage solid fuel propulsion system से काम करती है। इसकी range 1500 kilometre, maximum speed 0.7 to 0.9, medium range ballistic missile है। 16,000 का इसका लोड होता है और 21 मीटर की है ये। साथ ही साथ अगर हम इसका वॉरहेड देखें तो देखिए 1000 किलोमीटर तक आपका कैरी कर सकती है। अब हम बात करेंगे अग्नि सेकंड मिसाइल की। तो अग्नि सेकंड मिसाइल अग्नि फर्स्ट का एक अपडेटेड वर्जन है, इसको भी डीआरडीओ ने डेवलप किया हुआ है। ये आपका 1000 किलोग्राम तक का पेलोड ले जा सकता है। ऑपरेशन रेंज इसकी 2000 से लेकर 3500 किलोमीटर तक है और मैक्सिमम स्पीड इसकी 3.5 किलोमीटर पर सेकंड है। अगली हमारी मिसाइल है शौर्य मिसाइल। तो शौर्य मिसाइल एक आपकी canister launch hypersonic surface to surface tactical missile है। इसको भी भारत की डीआरडीओ ऑर्गेनाइजेशन ने हमारे Indian Armed Forces के लिए डेवलप किया है। और टाइप अभी आप देख ही रहे हो हाइपरसोनिक है। हाइपरसोनिक ऐसी मिसाइल्स होती हैं जिनकी स्पीड मोर देन 5 मैक की होती है। Surface to surface medium range ballistic missile है। इसका भी यूज हमारी स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड के द्वारा किया जाता है। Designer research centre Imarat DRDO, manufacturer BDL company, convention और स्ट्रेटेजिक न्यूक्लियर वेपन दोनों के ले जाने में सक्षम है और इसमें वॉरहेड आपका 200 से लेकर 1000 किलोग्राम तक का हम रख सकते हैं। इसमें इंजन आपके दो तरीके के लगे हुए हैं, two stage solid motor road rocket motor engine है, प्रोपेलेंट सॉलिड फ्यूल का इस्तेमाल किया जाता है। ऑपरेशन रेंज 700 से लेकर 1900 किलोमीटर तक और इसकी फ्लाइट एल्टीट्यूड 50 किलोमीटर और इसकी मैक्सिमम स्पीड आपकी 7.5 मैक है। तो सबसे बेहतरीन है हमारी ये शौर्य मिसाइल। अगला जो हमारा डिफेंस सिस्टम है उसका नाम है S four hundred missile system. हम सभी जानते हैं कि इस ट्वेंटी फर्स्ट जनरेशन का सबसे अत्याधुनिक, सबसे बेहतरीन अगर कोई हथियार है तो उसका नाम है S four hundred missile defence system, जो कि रशियन ओरिजिन का है और इसको अभी Indian Armed Forces ने रशिया से साठ हजार करोड़ रुपए की लागत से खरीदा है, जहां पर हम टोटल इसकी फाइव यूनिट्स अपने सेना में इंडक्ट करेंगे। और पहला बैच हमने इसका पंजाब में पाकिस्तान के से सटे जितने भी हमारे बॉर्डर्स हैं वहां पर हमने डिप्लॉय किया हुआ है। ये जो आपका डिफेंस सिस्टम है वो बटालियन लेवल पर आपका यूज किया जाता है, जिसमें आपकी एट डिवीजन्स काम करती हैं। साथ ही साथ जो है ये किसी भी एयर स्पेस में 400 किलोमीटर दूरी पर किसी भी आपके एयरक्राफ्ट, ड्रोन, यूएवी को आसानी से अपने रडार सिस्टम पर ले सकती है और उसको ध्वस्त कर सकती है। इसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के मिसाइल्स हैं जिनकी अलग-अलग रेंजेस हैं। जैसे Ballistic target के लिए 200 kilometre, target with an RCS of 4 square metre 390 kilometre, for targeting strategic bomber size types 400 kilometre. तो मिसाइल आपकी फायर होंगी, उनकी स्पीड भी काफ़ी तेज होती है। इसमें आपका एक कमांड एंड कंट्रोल लगाया गया है, जिससे कि एक ऑपरेटर काफ़ी दूर से बैठकर इन missiles को और सभी एक्टिविटी को नज़र बनाए रख सकता है। टाइप इसका long range mobile surface to air anti ballistic missile system है। प्लेस ऑफ ओरिजिन रशिया है। ऑपरेशन रेंज आपकी 400 किलोमीटर तक की है और ये ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के सबसे बेहतरीन हथियार है, जिसको रशिया और अब इंडिया इसका यूज करेगा। आप सभी डिफेंस एस्पिरेंट्स अपने एसएसबी इंटरव्यू की प्रिपरेशन करने के लिए और अपने रिटन एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करने के लिए SSBCrackExams के ई लर्निंग पोर्टल से जुड़कर अपनी तैयारी बेहतर करिए। कोर्स की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। साथ ही साथ आप इस वॉरियर टेन कोड का यूज करें, जिससे कि आपको टेन परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट हमारे सभी कोर्सेज पे मिलता जाएगा। जय हिंद एंड बेस्ट ऑफ लक।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।